आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये है शारण्या कलकत्ता से, और ये है उनकी मदर वंदना। शारण्या जो है वो बायोलॉजिकल साइंस में अपना ग्रेजुएशन कर रही हैं, रिसर्च कर रही है, ग्रेजुएशन कर रही है। एक्चुअली इस पर थोड़ा सा डाउट है मुझे, बट कोई बात नहीं, पढ़ाई कर रही है ये। और ये राइटर थी ये, ठीक है, और काफ़ी कुछ लिखती थी एक कंपनी के लिए। बीस हज़ार रुपये महीना कमाती थी, जो इनके लिए काफ़ी अच्छा था। S E O, search engine optimization, आजकल ये एक नई जॉब हो गई है एस ई ओ। ये स्किल बेस्ड Courses जो यूट्यूब के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि जैसे जैसे हम ऑनलाइन बढ़ते जा रहे हैं ये नई जॉब्स क्रिएट होती जा रही है, उससे आप काफ़ी पैसा भी कमा सकते हैं। तो ये जो एस ई ओ है उसी हिसाब से ये लिखा करती थी, और ताकि वो वायरल हो, और कंपनी भी बहुत ज़्यादा खुश थी, तो बीस हज़ार रुपये इनको जो है वो मिल रहा था। अब ये बताती हैं कि फिर एकदम से जहां कंपनी मुझे काफ़ी कुछ लिखने को दिया करती थी, वहां पे कुछ नहीं मिला और मेरी इनकम 90% से ड्रॉप हो गई। यानी कि सिर्फ जहां मैं बीस हज़ार कमाती थी महीना, अब मुझे ओनली एंड ओनली 2000 मिला, 2000। मैं बहुत परेशान हो गई, मैं एंशियस थी, क्योंकि ये मेरी इनकम थी जिससे मैं अपनी मम्मी को भी सपोर्ट करती थी, लेकिन यहाँ से मेरी इनकम गई, मैं परेशान हो गई और अभी भी परेशान हूँ। कंपनी ने मुझे कुछ भी नहीं बताया कि आखिरकार ऐसा क्यों है। It just that कि मेरी जॉब चली गई, और जो अभी भी शायद मैं कर रही हूँ, हो सकता है आगे आने वाले समय में वो भी चला जाए। तो ये इन्होंने शेयर किया है, क्यों हुआ ऐसा बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने Personality Development course की हम बात कर लेते हैं। ये जो शानदार कोर्स हमने बनाया है, एक एक लेक्चर डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे का है। इस कोर्स को आप ज़रूर अवेल करें। रिकॉर्डेड सेशन है, मात्र तीन सौ रुपये का कोर्स है, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ओके, ChatGPT, सैम आल्टमैन क्रांतिकारी हैं। सैम आल्टमैन ने ChatGPT बनाया, भाई गजब। मैं वैसे एक ही बार मैंने यूज़ किया, उसके बाद ChatGPT यूज़ नहीं किया, बट ये रेवोल्यूशनरी है क्योंकि ये कुछ भी कर देता है। मैंने वर्ल्ड वॉर टू, मैंने कहा वर्ल्ड वॉर टू की पीपीटी बनाओ, पीपीटी बना दी, ज़बरदस्त। ऐसा तो कभी कुछ देखा ही नहीं। सुपर हैप्पी, सुपर रिलेटेड, लेकिन ये जॉब खा जाएगा। ChatGPT की वजह से ये हुआ है। ये शारण्या बताती है कि जब से ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आया है, ओपन एआई आया है, तब से हमारी वाट लगी हुई है, और इसीलिए ही कंपनीज ने काम देना बंद कर दिया है। आपको पता ही है कि ओपन लेटर लिखा था, जिन्होंने एआई बनाया उन्होंने भी लिखा था कि एआई को रेगुलेट करने की ज़रूरत है, वरना एआई ह्यूमंस को खा जाएगा, जॉब खा जाएगा। प्राइवेट कंपनी जो है वो पूरा एआई पे चल रही है, मतलब अभी तो नहीं, आगे आने वाले समय में चलेंगी चलेंगी, और प्राइवेट प्रॉफिट पे काम करता है।
तो उसको प्रॉफिट चाहिए। अब एक वो इंडिविजुअल है, जब उसका कॉस्ट कम हो रहा है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से, तो वो क्यों इंसानों को रखेगा? सिंपल। सरकार भी यही सोच सकती है, यानी कि जॉब्स खतरे में हैं एकदम, हम्म, जॉब्स भयानक खतरे में हैं, आप ये मान के चलिए। So this is the main problem. Sharanya यही बताती है। अब यहाँ पे रेगुलेटेड एआई की बात हो रही है, हॉलीवुड बंद पड़ा है एआई की वजह से, आपको पता है ना। एक बहुत बड़ा कंसर्न हॉलीवुड का यह है कि भाई हमको नौकरी नहीं मिल रही है और हमारी नौकरी चली जाएगी एआई की वजह से, क्योंकि स्क्रिप्ट में जो है वो अब तुम एआई का यूज करोगे तो पूरा हॉलीवुड बंद है। प्रोड्यूसर्स क्या कह रहे हैं, भाड़ में जाओ तुम, जो ये पूरा एसोसिएशन चलाते हैं, तुम जब अपनी औकात पे आ जाओगे ना, कर लो, करो प्रोटेस्ट, तुम करो, मत काम करो, हमारे पास कोई टेंशन नहीं है। तुम्हारे पास जब तुम्हारे पास पैसे नहीं होंगे, तुम्हारे बच्चे स्कूल नहीं जा पाएँगे, तुम कुछ खरीद नहीं पाओगे, तुम टैक्स नहीं भर पाओगे, तब हम तुमसे नेगोशिएट करेंगे। इतना घमंड है। जाहिर सी बात है भाई, इनके पास पैसा है, ये कर सकते हैं ऐसा। लेकिन याद रखिए, कब तक करोगे बेटा? ब्रेकिंग बैड देखा है ना, उसमें क्या कहता है, सप्लाई आनी चाहिए, तो सप्लाई तो इन्हीं लोगों के पास कमान है। ये लोग अपना बहुत बड़ा खड़ा कर सकते हैं कुछ भी, ठीक है, बहुत बड़ी कंपनी खड़ी कर सकते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में रेगुलेशन की जरूरत है। शारण्या कहती हैं कि एआई और ह्यूमंस साथ में काम करें, लेकिन ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा है, क्योंकि ये प्रॉफिटेबल ह्यूमंस को नहीं रिप्लेस कर सकता। अब जैसे अगर मैं बोलूं कि UPSC या आंसर राइटिंग जो है हमारे यहाँ जो UPSC में आंसर राइटिंग होती है वो एआई से करवा ले, नामुमकिन है, क्योंकि जो आप, आप फीडबैक ले सकते हो, ये तो रटे रटाए मशीन्स हैं, कोडिंग्स हैं, एल्गोरिथम्स हैं, सॉफ्टवेयर्स हैं, लेकिन यहाँ पे इंसान अलग है, हमको मशीन तो बनना नहीं। लेकिन फिर भी आगे आने वाले समय में जैसे रोबोट मूवी नहीं देखी चिट्टी, वो हो सकता है, ठीक है। तो रेगुलेशन इज द वे. और अल्टीमेटली भाई बहुत सारी मूवीज में दिखाया, ये मैट्रिक्स हो गई, टर्मिनेटर हो गई, कि यही मशीन्स हमको खत्म कर देती हैं। ये सब एआई तो है ही है जो इतनी इंटेलिजेंट हो गई हैं कि अब सीधा सीधा जो है ये इंसानों से पंगा ले रही हैं। ये भी, ये भी रियलिटी हो सकती है, हम देख रहे हैं। तो इंसान अपनी ही बर्बादी का कारण ना बन जाए। मेरे ख्याल में एआई बहुत ज्यादा जरूरी है। अभी आपने देखा कि एआई ने सर्जरी कर दी, पैरालिसिस था एक को, वो सही हो गया, तो ये वरदान है हमारे लिए, बहुत सारी चीजें आसान हो जाएँगी, बट फिर भी ह्यूमंस की जॉब नहीं जा। अब ये बड़ा टेंशन वाली बात है, भारत जैसे देश में जहाँ पे वाकई जॉब्स की थोड़ी कमी है, तो वहाँ पे अगर जॉब्स जाती हैं तो बड़ा दुख होगा। तो इसको रेगुलेशन, अ, रेगुलेट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारे Personality Development course को जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। Thank you so much.